नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आपका अपने इस चैनल में पुण्य व्रत कथाएं में। आज हम श्रावण मास का महत्व सुनेंगे और इसके प्रथम अध्याय का। इसे सावन माह में सुनने से अत्यधिक पुण्य की प्राप्ति होती है और सारे कष्टों से मुक्ति मिलती है। बोलो गणेश भगवान की जय। मुनि श्रेष्ठ शौनक जी श्री सूत जी से पूछते हैं कि हे महाभाग महामते, हे व्यास शिष्य सूत जी, आपके मुख से हमने अनेक आख्यान सुनकर आनंद प्राप्त किया है, फिर भी हमारे कानों की प्यास अभी तक बुझी नहीं और अधिक सुनने की इच्छा है। आपने तुला राशि का सूर्य होने पर कार्तिक मास का महात्म्य, मकर का सूर्य हो जाने पर माघ मास का महात्म्य तथा मेष का सूर्य होने पर बैसाख मास का महात्म्य सुनाया है। इन मासों में जो गुण धर्म है उनको भी आपने समझाया है। अब इन मासों से भी उत्तम आपके अनुसार यदि कोई महीना परमपिता परमेश्वर को सदैव धर्म प्रिय हो तो उसे भी विस्तार पूर्वक कहें। हमारे मन में उसको सुनने की तीव्र लालसा है। यह सुनकर सूत जी ने बड़े प्रेम पूर्वक शब्दों में कहा, आप सब मुनिगण ध्यान पूर्वक सुने, मुझे आपको सुनाने से आनंद की प्राप्ति होती है। आप सर्वगुण संपन्न हैं, अर्थात अच्छे श्रोता के जो बारह गुण बताए गए हैं, यथा दंभ रहित, आस्तिक बुद्धि, शठता रहित, परमात्मा में अटूट भक्ति, भगवत चर्चा सुनने की तीव्र इच्छा, नम्रता, ब्राह्मण भक्त, सुशील स्वभाव, धैर्य युक्त, पवित्र, तपस्वी तथा दोषारोपण रहित होना, वे सभी गुण आप लोगों में हैं। इससे मैं प्रसन्न होकर आपसे तत्व की बात कहता हूँ। धर्म को जानने की इच्छा से बुद्धिमान सनत कुमार ने परमेश्वर को दोनों हाथ जोड़कर नमस्कार कर भक्ति पूर्वक पूछा कि हे देवों के देव महादेव, अनेक योगियों के ध्येय चरण कमल आपसे अनेक व्रतों तथा धर्मों को सुना, किंतु इस समय हमारे हृदय में एक और ऐसे मास का महात्म्य श्रवण करने की अभिलाषा है जो बारह मासों में सर्वोत्तम, आपको अत्यंत प्रसन्न करने वाला तथा जो सब कर्मों को सिद्ध करने वाला हो। हे देव, जिस मास में कर्मों के कर्म से ही अनंत फल की प्राप्ति होती हो, संसार के कल्याण के लिए ऐसे मास के सभी धर्मों का वर्णन समझाकर कहें। ईश्वर ने सनत कुमार से कहा, हे ब्रह्मपुत्र सनत कुमार, आपकी सेवा तथा भक्ति से मैं प्रसन्न होकर मैं आपसे अत्यंत गुप्त बात कहूँगा। बारह महीनों में श्रावण मास मुझे बहुत प्रिय है। पूर्णिमा को श्रवण नक्षत्र का योग हो जाने से ही मास का नाम श्रावण मास कहा जाता है, जो श्रवण मात्र से ही सिद्धि प्रदान करने वाला है, इसलिए श्रावण नाम कहा। आकाश के समान स्वच्छ हो जाने से नभा नाम कहा है। उस मास के धर्मों की गणना करने के लिए भूमि पर कौन समर्थ हो सकता है, जिसके संपूर्ण फलों को कहने के लिए ब्रह्मा जी हुए और जिस श्रावण मास के महात्म्य को देखने के लिए इंद्र हुए और जिसके फल को कहने के लिए भगवान अनंत ने दो सहस्त्र जीवा धारण की। हे मुनि, दूसरे मास इस मास की एक कला को भी नहीं प्राप्त कर सकते। संपूर्ण श्रावण मास धर्म रूप तथा व्रत रूप है। इस मास में कोई भी दिन व्रत शून्य नहीं देखा गया। यहाँ पर मैं जो कुछ करता हूँ वह अर्थवाद नहीं है। अतः यहाँ पर मैं जो कुछ भी कर अतः जिज्ञासु भक्त दुखी तथा अर्थी इन चारों जनों द्वारा अपनी अपनी अभिष्ट सिद्धि हेतु यह मास सेवन योग्य है। सनत कुमार बोले, हे प्रभु, आपने अभी कहा है कि इस मास में कोई भी व्रत शून्य नहीं है। हे श्रेष्ठ, उसे आप मुझसे विस्तार पूर्वक कहें कि किस तिथि में कौन सा व्रत किस वार में होता है और उस व्रत का अधिकारी कौन है, फल और विधि क्या क्या है, कितने इस व्रत को किसने इस व्रत को किया है, उद्यापन विधि क्या है, देवता तथा पूजन विधि क्या है, पूजन सामग्री में क्या क्या वस्तुएं होती हैं, प्रधान पूजन किसका है, जागरण विधि क्या है, किस व्रत का क्या समय है। हे प्रभु, हे प्रभु, वह सब आप मुझसे कृपा करके कहें। आपको श्रवण मास कैसे प्रिय हुआ, इसे पवित्र किस कारण से कहा गया, इस मास में कौन अवतार उत्तम माना गया, इस मास में कौन सा अनुष्ठान करने योग्य समझा गया है। हे प्रभु, हे दयालु, आप यह सब प्राणियों के उद्धार के लिए मुझसे कहें। रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, बृहस्पतिवार, शुक्रवार और शनिवार को जो व्रत आदि किए जाते हैं वह कृपा कर कर मुझे कहें। आप सबके आदि कारक हैं, अतः आदि देव भी कहे जाते हैं। अन्य देवता आपसे छोटे होने के कारण आप महादेव कहे जाते हैं। पीपल के वृक्ष में ब्रह्मा, विष्णु तथा शिव तीनों का निवास होता है, उसमें भी आपका निवास सबसे ऊपर व ऊंचा कहा गया है। आप कल्याण रूप से शिव माने जाते हैं। पाप नाशक होने से आप हर माने गए हैं। आदि देव होने से आप श्वेत वर्ण हैं। शुक्ल वर्ण में विकार होने से अन्य वर्ण होते हैं, उसमें कर्पूर वर्ण के समान और गौर वर्ण होने से आप आदि देव हैं। पहले गणेश जी की अधिष्ठान रूप चार दल का मूलाधार नाम का चक्र है, उसके ऊपर छह दल का ब्रह्मादि का अनुष्ठान दूसरे चक्र है और उसके ऊपर दस दल वाला भगवान विष्णु का मणिपुर नामक तीसरा चक्र है। फिर हृदय में अधिष्ठान रूप बारह दल का अनाहत नाम का चौथा चक्र है। सबके हृदय में होने वाले उस चक्र में आपकी स्थिति कही जाती है। ब्रह्मा जी और भगवान विष्णु के ऊपर आपका निवास होने से आपको मुख्यतः कहा जाता है। केवल आपके पूजन मात्र से पंचायतन का अर्चन हो जाता है। यह सब अन्य देवताओं में नहीं है। स्वयं आप शिव हैं। आपके वाम भाग में पार्वती जी का निवास है, गणपति का दक्षिण भाग में, सूर्य का नेत्र में और भगवान हरि का हृदय में निवास है। अन्न को ब्रह्ममय कहा गया है। भगवान हरि जल रूप कहे जाते हैं। हे ईशान, जब आप उस अन्न और जल का भोग करने वाले हैं तो आपकी प्रवीणता में किसी को भी संदेह नहीं हो सकता।
आपका शमशान और पर्वत में निवास सब प्राणियों को विरक्ति की शिक्षा प्रदान कर रहा है। संसार का विनाश करने वाला हलाहल विष आपने अपने कंठ में ग्रहण कर लिया है। महाप्रलय के लिए कालाग्नि को अपने मस्तक में धारण करने में आप ही समर्थ हैं। विश्व स्वरूप कामांध कुएं में गिरने के कारण कामदेव का वध आपने ही किया था। आप ऐसे महान महत्वशाली हैं कि आपके यश का वर्णन करना आसान नहीं है, बल्कि मैं आपकी स्तुति के लिए यदि करोड़ों बार जन्म लेकर भी आपकी स्तुति का वर्णन करना चाहूं तो भी मैं समर्थ नहीं हो सकता। अतः हे दयामय, मेरे प्रश्नों के उत्तर देने की कृपा करें। बोलो भोलेनाथ की जय, माता पार्वती की जय।